दोस्तों, संपत्ति बंटवारे को लेकर मद्रास हाईकोर्ट का एक महत्वपूर्ण फैसला आया है और आज हम उसी फैसले के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर राजेश लोधी एडवोकेट और आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, सामान्यतया हम देखते हैं, मान लीजिए कोई संपत्ति का बंटवारा हो रहा है तो उसमें मान लीजिए किसी व्यक्ति के तीन बच्चे हैं, दो लड़की हैं, एक लड़का है, तो ऐसी स्थिति में लोग क्या करते हैं, तीस तीस परसेंट तीनों को दे देते हैं और दस परसेंट जो है माँ बाप अपने पास रख लेते हैं। तो इस प्रकार से बंटवारा होता है। या फिर मान लीजिए किसी व्यक्ति के दो बच्चे हैं तो दोनों को चालीस चालीस परसेंट दे दिया और माँ बाप ने बीस परसेंट रख लिया, और जो बीस परसेंट जो property है उसका जो लड़का या लड़की उनकी देखरेख करता है, उनका पालन पोषण भरण पोषण करता है, तो वह property उसको दे दी जाती है। तो सामान्यतया दोस्तों यही प्रोसेस चलती है, इसी प्रकार जो है बंटवारे होते हैं। लेकिन अभी मद्रास हाईकोर्ट ने जो फैसला सुनाया है उसको जो है आपको जानना चाहिए और जो है उसके हिसाब से आपको बंटवारा करना चाहिए, नहीं तो आप जो है दोस्तों बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो डिटेल में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, मद्रास हाईकोर्ट में एक याचिका लगाई गई थी बुजुर्ग माता पिता के द्वारा, और बुजुर्ग माता पिता का कहना था कि हमारे बेटे बेटी ने हमारे हिस्से की संपत्ति जो है ले ली है, हमने उनके नाम करवा दी है और जो है अब वे हमारा भरण पोषण नहीं कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में जो है हम उस property को जो हमने उनको दी है हम उसको वापस लेना चाहते हैं। तो मद्रास हाईकोर्ट ने यह कहकर कि वह property आपने अपनी मर्जी से दी थी तो अब आप उसको वापस नहीं ले सकते, और उन बुजुर्ग दंपत्ति की याचिका को खारिज कर दिया है। तो अब से दोस्तों ये कानून बन गया है कि अगर कोई property माता पिता ने बच्चों को दे दी है तो उसको वे वापस नहीं ले सकते हैं। तो आपको अब करना क्या है इस बात का भी आप ध्यान रखें। तो यहाँ पर हम बताना चाहेंगे, एक राय देना चाहेंगे दोस्तों कि जब भी आपको मान लीजिए आपके चार बच्चे हैं, चार बच्चों में से आप एक बच्चे के साथ रहते हैं तो आपने कोई property है जो कि उनको बांट दी है लेकिन कुछ परसेंट हिस्सा आपने अपने पास रखा है, तो आप जो है चौथे बच्चे के साथ रह रहे हैं तो आप एक लिखा पढ़ी कर सकते हैं। जब आप संपत्ति का बंटवारा करते हैं आप स्टाम्प पर लिखिए और उस पर आप जिक्र करिए कि इतने परसेंट संपत्ति जो है मैं अपने फलाने बेटे के नाम पर इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि वो हमारा भरण पोषण करेगा, हमारी पूरी सेवा संभाल करेगा, हमें जो है इलाज वगैरह सारा करवाएगा। अगर वह ऐसा नहीं करवाता है तो ये property जो हमने हमारे हिस्से की उसको दी है उसको हम वापस ले सकते हैं। तो इस प्रकार अगर आप एग्रीमेंट कर लेते हैं जब संपत्ति का बंटवारा हो या फिर रजिस्ट्री पर आप लिखवा देते हैं ये पॉइंट, तो वो property जो है आप वापस ले पाएंगे। लेकिन दोस्तों हुआ ये था कि जो मद्रास के जो दंपत्ति थे उन्होंने ये पॉइंट नहीं लिखवाया था, उन्होंने डायरेक्ट ही उस property को जो है नाम करवा दिया था। तो यहाँ पर आपको समझने वाली बात यह है कि जब भी कभी property का बंटवारा हो तो अगर आप इस बात का जिक्र कर देते हैं कि ये जो संपत्ति इतनी हिस्सा जो है हम इस कारण से दे रहे हैं, तो उस बात का जिक्र आप कर देते हैं, या तो आप रजिस्ट्री में उस बात का जिक्र कर सकते हैं या फिर आप जो है एग्रीमेंट स्टाम्प पर आप जो है लिखा पढ़ी करवा कर उसका जिक्र कर सकते हैं। तो आपको ध्यान यही रखना चाहिए कि जब भी आप property का बंटवारा करें तो अपना हिस्सा जब भी आप रखते हैं तो उसका जिक्र जरूर करें कि ये जो ज़मीन या property है तो ये हमारी देखभाल के लिए हम इस व्यक्ति को, हमारे लड़का को या हमारी लड़की को हम दे रहे हैं, लेकिन अगर ये हमारी देखभाल नहीं करता है, भरण पोषण नहीं करता है, तो ये संपत्ति पर इसका कोई भी अधिकार नहीं होगा। अगर हमने नाम भी करवा दिया तो हम उसको वापस लेने के अधिकारी होंगे। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए और हमें फॉलो और सब्सक्राइब भी जरूर करें।